हेलो फ्रेंड्स, मैं Nitesh Gupta exam trend channel से आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं हिस्ट्री स्पेशल के पार्ट 48 के बारे में। यह हमारा कौन सा पार्ट होगा? तो अड़तालीसवां पार्ट होगा। इसके पहले कुल हम लोग 47 पार्ट डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें से कि मात्र 24 पार्ट में, मात्र 24 पार्ट में दोस्तों हम लोग पूरे के पूरे एंशियंट हिस्ट्री को कवर किए हैं। और अब हम लोग कौन सा पार्ट पढ़ रहे हैं? मिडिवल हिस्ट्री लेके चल रहे हैं। और अगर जो कोई भी एंशियंट हिस्ट्री का वीडियो नहीं देखा है तो वह मात्र 24 पार्ट में जो है पूरा का पूरा एंशियंट हिस्ट्री कवर कर सकता है, ठीक है। तो जो नहीं देखा है वो देख ले जाके एंशियंट हिस्ट्री का वीडियो। और अब हम लोग आज पढ़ने वाले हैं मध्यकालीन इतिहास में भक्ति और सूफी आंदोलन को। आज का हमारा टॉपिक क्या होगा दोस्तों? भक्ति और सूफी आंदोलन। इसके पहले दो पार्ट और आ चुके हैं भक्ति और सूफी आंदोलन के, और यह तीसरा पार्ट है उसका। दोस्तों यह चैप्टर बहुत ही ब्रॉड है और इसे जो है एग्जाम में बहुत ही अच्छे लेवल के क्वेश्चन आए हैं, इसलिए इसके पार्ट्स ज़्यादा आ रहे हैं, ठीक है। क्योंकि अगर हम लोग सारे क्वेश्चन को नहीं सॉल्व करते हैं, सब कुछ नहीं पढ़ते हैं, तो हमारा छूट जाएगा, ठीक है। तो इस चीज़ के लिए मत परेशान होइएगा कि यार एक बार तो पढ़ लिया भक्ति आंदोलन, बार बार एक ही चीज़ आ रहा है, क्योंकि दोस्तों टॉपिक बड़ा है, इस वजह से बार बार आ रहा है, ठीक है। तो आइए देखते हैं आज क्या आता है हमारे सामने। आज का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन दोस्तों, रामानुज के अनुयायियों को कहा जाता है। तो रामानुज के अनुयायियों को क्या कहा जाता है? हम लोग पिछले पार्ट में रामानुज के बारे में डिस्कस किए थे, वह कौन से धर्म से थे? वैष्णव धर्म से थे, ठीक है। तो रामानुज के अनुयायियों का को क्या कहा जाता है? वैष्णव कहा जाता है, ठीक है। भक्ति आंदोलन के प्रचारक प्रसिद्ध वैष्णव आचार्य रामानुज ने सगुण ईश्वर की उपासना पर बल दिया। उनका मत विशिष्टाद्वैत कहा जाता है। क्या कहा जाता है? उनका मत विशिष्टाद्वैत कहा जाता है। उनके अनुयायी जो है वैष्णव कहलाएं। क्या कहलाएं? वैष्णव। और यह क्वेश्चन हमारा जो है दोस्तों यूपी पीसीएस प्री के 1999 में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा, गुरु नानक का जन्म स्थल कौन सा स्थान है? तो दोस्तों गुरु नानक का जन्म स्थल सबको पता होगा, ननकाना में पैदा हुए थे यह जो है, या फिर हम कह सकते हैं तलवंडी, ठीक है। तलवंडी एक जगह का नाम है, उसी का नाम ननकाना भी है। यहाँ पे जो है गुरु नानक का जन्म हुआ था। तो आइए थोड़ा गहराई में जाते हैं। ननकाना गुरु नानक का जन्म स्थल था, जिसे तलवंडी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। इस स्थान पर इनका जन्म 15 अप्रैल चौदह सौ उनहत्तर, कब? 15 अप्रैल चौदह सौ उनहत्तर को हुआ था। यह पश्चिमी पंजाब या तो पाकिस्तान प्रांत के शेखपुरा जिले में स्थित है। कहाँ पे? शेखपुरा जिले में स्थित है, ठीक है, तलवंडी या ननकाना। गुरु नानक की मृत्यु जो है दोस्तों यह पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी में डेरा बाबा नामक स्थान पर हुई थी। कहाँ पे? पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी में डेरा बाबा नामक स्थान पर हुई थी। यह यूपी पीसीएस मेंस में आया हुआ क्वेश्चन है, सन 2007 में आया था पहली बार, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, जिसके शासन में गुरु नानक देव ने सिख धर्म की स्थापना की वह कौन था? तो दोस्तों जो है किसके जी क्वेश्चन क्या है, जिसके शासन में गुरु नानक देव ने सिख धर्म की स्थापना की वह कौन था? तो जो है सिकंदर लोदी के शासन काल में, टाइम पीरियड में जो है गुरु नानक देव ने सिख धर्म की स्थापना की थी सबसे पहले, ठीक है। गुरु नानक चौदह सौ उनहत्तर से पंद्रह सौ अड़तीस इनका टाइम पीरियड था। कब से कब? तो 1469 से जो है 1538 इनका टाइम पीरियड था गुरु नानक का। जो है गुरु नानक ने सिख धर्म की स्थापना सिकंदर लोदी के टाइम पीरियड में बोले तो चौदह सौ नवासी से 1517 जो है सिकंदर का टाइम पीरियड चल रहा था, उसी के समय में जो है यह सिख धर्म की स्थापना करते हैं, ठीक है, गुरु नानक जी। नानक एकेश्वर वाद में विश्वास करते थे तथा निर्गुण तथा निर्गुण ब्रह्म की उपासना पर बल देते थे। उनका मानना था कि ईश्वर एक है, वह निर्गुण है और निरंकार है। वह अवतारवाद में विश्वास नहीं करते थे। और यह क्वेश्चन कब आया है? तो यूपी पीसीएस प्री के सन 2008 में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा, ईश्वर केवल मनुष्य के सद्गुण को पहचानता है तथा उसकी जाति नहीं पूछता। आगामी दुनिया में कोई जाति नहीं होगी, यह सिद्धांत किस भक्ति संत का है? तो दोस्तों यह भी सिद्धांत किसका है? गुरु नानक का है, ठीक है। गुरु नानक का कहना है कि ईश्वर व्यक्ति के गुणों को जानता है पर वह उसकी जाति के बारे में नहीं पूछता। मतलब इनका कहना है कि जो भगवान है वह व्यक्ति, इंसान इस संसार में जी रहे सभी व्यक्ति को जानता है जो है, और हर किसी को जानता है और किसी से ये नहीं पूछता है कि तुम कौन सी जाति के हो और तुम कौन सी जाति के हो, ठीक है। ऐसा सवाल कभी नहीं करते हैं ईश्वर, पर वह उसकी जाति के बारे में कभी नहीं पूछता, क्योंकि दूसरे लोक में कोई जाति नहीं है। क्योंकि ऐसा इसलिए नहीं करता ईश्वर क्योंकि जो वहाँ जहाँ पे ईश्वर लोग रहते हैं, जहाँ पे स्वर्ग लोक है, जहाँ पे जो है सबकी आत्माएँ जाती हैं, वहाँ पे ऐसी जाति नाम की कोई चीज़ नहीं बननी है कि तुम ब्राह्मण तो नहीं हो ना कि तुमको वहाँ ऊंचे पे बैठना है, और तुम ऐसा तो नहीं ना कि तुम शूद्र हो तुमको नीचे बैठना है, ऐसा कुछ नहीं है। वहाँ पे जो अच्छा किया है अपने जीवन में वह भी वहीं जाएगा और जो बुरा किया है वह भी वहीं जाएगा, ठीक है। तो ऐसा जाति का वहाँ पे कोई मतभेद मतभाव नहीं है, ठीक है। गुरु नानक ने गुरु का लंगर नाम से मुफ्त सामुदायिक रसोई की शुरुआत की है, ठीक है।
तो इन्होंने बहुत ही अच्छा काम किया है। गुरु नानक ने गुरु का लंगर नाम से मुफ्त सामुदायिक रसोई की शुरुआत की। उनके अनुयायी उनके अनुयायी किसी भी जाति पर ध्यान दिए बिना एक साथ भोजन करते हैं। तो जाहिर सी बात है, जो गुरु नानक देव थे, यह जो है जाति पर जो है विश्वास नहीं रखते थे और इसीलिए ऐसा इनके शिष्य भी जो थे, इनके अनुयायी जो थे, वह भी जाति पर ध्यान नहीं देते थे। जैसे एक पांच बैठी भोजन करने के लिए, एक साथ सौ लोग बैठे भोजन करने के लिए, तो इसमें ये नहीं रहता था कि अरे तो हम लोग ब्राह्मण हैं, पहले हम लोग बैठ जाएं, उसके बाद आप लोग बैठ जाइए, आप लोग शूद्र हैं, ऐसा कुछ नहीं होता था। जो भी थे सब लोग एक साथ बैठते थे। जाति कोई भी हो, चाहे हिंदू हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, चाहे वह यादव हो, चाहे गुप्ता हो, चाहे ब्राह्मण हो, चाहे सिंह हो, चाहे ठाकुर हो, चाहे बनिया हो, कोई भी जाति का हो, सब लोग एक साथ बैठेंगे और सब लोग एक समान होंगे, ठीक है। और भोजन सबको एक जैसा ही मिलेगा। तो ऐसा कौन शुरू किया था? गुरु नानक जी ने गुरु का लंगर नाम से नाम से एक मुफ्त सामुदायिक रसोई की शुरुआत की थी और उनके अनुयायी किसी भी जाति पर ध्यान दिए बिना एक साथ भोजन करते थे। यह क्वेश्चन जो है हमारा सन 2010 में आया हुआ क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन हमारा दोस्तों, मीराबाई समकालीन थी। तो मीराबाई किसके समकालीन थी? तुलसीदास के समकालीन थी मीराबाई, ठीक है। मीराबाई मेड़ता के रतन सिंह राठौर की इकलौती पुत्री थी, ठीक है। अभी तक आप लोग मीराबाई के, मीरा के नाम का जो है सुने होंगे नाम, लेकिन जो है इनकी कहानी नहीं जानते होंगे। आज इनकी थोड़ी सी कहानी भी देख लीजिए, यहाँ पे क्वेश्चन में आया हुआ है। तो मीराबाई जो थी दोस्तों, यह मेड़ता के रात के रतन सिंह राठौर की इकलौती पुत्री थी, ठीक है। इनका जन्म जो है चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में मेड़ता के कुदकी नामक ग्राम में हुआ था। कहाँ पे? कुदकी नामक ग्राम में हुआ था। इनका विवाह जो है उदयपुर के उदयपुर के प्रसिद्ध शासक राणा सांगा के ज्येष्ठ पुत्र युवराज भोजराज से हुआ था, ठीक है। इनका विवाह किससे हुआ था? उदयपुर के प्रसिद्ध शासक राणा सांगा के ज्येष्ठ पुत्र युवराज भोजराज से हुआ था। लेकिन विवाह के कुछ ही वर्षों बाद राजकुमार भोजराज का परलोकवास हो गया, बोले तो निधन हो गया राजकुमार भोजराज का, ठीक है। पति की मृत्यु के बाद उन्होंने अपना पूरा जीवन कृष्ण की भक्ति में अर्पित कर दिया। यह महाकवि तुलसीदास की समकालीन थी तथा उनसे पत्र व्यवहार भी करती थी, ठीक है। और यह क्वेश्चन जो है दोस्तों यूपीपीसीएस प्री के उन्नीस सौ पंचानवे में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। अगला देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, राग गोविंद के रचनाकार हैं। तो दोस्तों राग गोविंद के रचनाकार कौन है? मीराबाई हैं राग गोविंद के रचनाकार। मीराबाई हिंदू आध्यात्मिक कवयित्री थी, जिनके भगवान श्री कृष्ण के प्रति समर्पित भजन उत्तर भारत में लोकप्रिय है। इन्होंने चार ग्रंथों की रचना की थी। पहला कौन सा है? बरसी का मायरा।
दूसरा है गीत गोविंद का टीका, तीसरा है राग गोविंद और चौथा है राग सोरठ। ठीक है, यह चार ग्रंथों की रचना की थी। इसके अतिरिक्त उनके गीतों का संकलन मीराबाई की पदावली नामक ग्रंथ में किया गया है। और यह क्वेश्चन जो है आपके छत्तीसगढ़ पीसीएस प्री में सन 2014 में आया हुआ क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, तुलसीदास किसके समकालीन थे? तो दोस्तों तुलसीदास जो थे अकबर और जहांगीर के समकालीन थे। ठीक है, सुप्रसिद्ध भक्त या फिर हम लोग कह सकते हैं संत कवि गोस्वामी तुलसीदास, इनका पूरा नाम था गोस्वामी तुलसीदास। ठीक है, यह अकबर तथा जहांगीर के समकालीन थे। तुलसीदास ने लगभग 25 ग्रंथ लिखे, जिनमें रामचरित मानस तथा विनय पत्रिका सर्वोत्तम था। तो आप लोग जानते होंगे रामचरित मानस का और विनय पत्रिका का नाम सुनेंगे, ये कई बार एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, तो इस चीज़ को बिल्कुल गहराई से याद कर लीजिए। ठीक है, जो तुलसीदास हैं उन्होंने उनकी फेमस रचनाएं कौन सी हैं? तो रामचरितमानस और विनय पत्रिका सर्वोत्तम है। तुलसीदास का दरबार से कोई संबंध नहीं था, यह किसी द, किसी के दरबार में नहीं रहते थे। उन्होंने अपना अधिकांश जीवन जो है बनारस में बिताया है। अबुल फजल ने आईने अकबरी में इनका नामोल्लेख किया है। ठीक है, कौन? तो दोस्तों कभी-कभी यहाँ से भी क्वेश्चन बन जाता है कि तुलसीदास का जो है नामोल्लेख कहाँ पे हुआ है, तो कहाँ पे हुआ है? आईने अकबरी में। किसने करवाया है? अबुल फजल ने। ठीक है, तो वही है एक लाइन में, अबुल फजल ने आईने अकबरी में इनका नामोल्लेख किया है। ठीक है, यह क्वेश्चन जो है आपके यूपी पीसीएस प्री के सन 2004 में आया हुआ था। तो आज के लिए इतना ही था दोस्तों। और अगर जो है इसी के साथ साथ हम लोग, मैं चाहूँगा कि अगला जो हम लोग लास्ट टाइम वीडियो में क्वेश्चन पूछे थे मैंने आपसे, उस क्वेश्चन का आंसर देख लीजिए। क्वेश्चन यह था दोस्तों कि भारत और पाकिस्तान के विभाजन संबंधी प्रस्ताव किसमें सम्मिलित थे? ठीक है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है कि भारत और पाकिस्तान के विभाजन संबंधी प्रस्ताव किसमें सम्मिलित थे। आपके पास कुल चार ऑप्शन भी दिए गए थे, जिसमें से ऑप्शन नंबर बी जो है यह हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी, सॉरी दोस्तों ऑप्शन नंबर बी नहीं, ऑप्शन नंबर डी जो है यह हमारा सही उत्तर है। ठीक है, Mountbatten, option number D जो है ये हमारा सही उत्तर है, माउंट बेटन। क्योंकि दोस्तों जो भारत और पाकिस्तान की अगर हम लोग बात कर रहे हैं ना, भारत और पाकिस्तान के विभाजन संबंधी प्रस्ताव माउंट बेटन योजना में सम्मिलित थे। यह योजना माउंट बेटन द्वारा कब चालू की गई थी? तो जो है 3 जून 1947 को चालू की गई थी। ठीक है, कब? 3 जून 1947 को शुरू की गई थी यह योजना जो है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही था। और इसके साथ साथ मैं चाहूँगा कि जो मैं यहाँ पे एक मैंने क्वेश्चन नोट डाउन किया हुआ है, इसको आप लोग लिख लीजिए और कमेंट बॉक्स में इसका रिप्लाई करना है आप लोग को कि कौन सा आंसर सही है। भारत में पहली बार मेट्रो रेल सेवा कहाँ प्रारंभ की गई? बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, आपको बताना है कि भारत में पहली बार जो मेट्रो रेल सेवा यह कहाँ पे आरंभ की गई या शुरू की गई, ठीक है। तो जो है आपके पास चार ऑप्शन भी हैं, हैदराबाद, मुंबई, कोलकाता, दिल्ली। आपको बताना है सबसे पहले मेट्रो कहाँ लाई गई, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया दोस्तों तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए और सब्सक्राइब करते रहिए। Thank you दोस्तों, thank you so much.